आज का हमारा टॉपिक है साइकोट्रॉपिक ड्रग्स। साइकोट्रॉपिक ड्रग्स के अंदर हम देखेंगे इसके चार पार्ट होते हैं, ओपियाइड्स, कैनाबिनॉइड्स, स्टिमुलेंट और सेडेटिव ट्रांसक्विलाइजर। तो पहला हमारा आता है ओपियाइड्स। ओपियाइड्स को हम लोग इसको नारकोटिक्स के नाम से भी जानते हैं। इसमें ओपियम, मॉर्फिन, हीरोइन और कोडिन इसके चार एग्जाम्पल है। हीरोइन को कॉमनली हम लोग स्मैक भी कहते हैं और ब्राउन शुगर भी कहते हैं। और इसको ऑब्टेन किया जाता है पा-, पापेवर सोमनीफेरम प्लांट से ऑब्टेन किया जाता है। इसके लेटेक्स को हम लोग यूज करते हैं। ये हमारे सी एन एस और जी I T को अफेक्ट करता है। इसको स्नोटिंग और इंजेक्शन के थ्रू हम लोग अपने बॉडी में इंजेक्ट करते हैं। और ये पेनकिलर और रिड्यूस एंजाइटी, एंजाइटी को रिड्यूस करता है और पेनकिलर के रूप में इसको यूज किया जाता है ओपियम को। और हीरोइन, हीरोइन जो होता है इसका एग्जांपल है, इसको स्मैक के नाम से भी जाना जाता है। ये ऑब्टेन, ऑब्टेन होता है स्टाइलेशन ऑफ मॉर्फिन। जब मॉर्फिन का हम स्टाइलेशन कराते हैं तो ये जाके हमको ऑब्टेन होता है हीरोइन। हीरोइन जो होता है मॉर्फिन के स्टाइलेशन से ऑब्टेन होता है। Morphine is very effective sedative and pain killer. ये जो होता है वेरी सेडेटिव, ये इफेक्टिव सेडेटिव होता है और पेन किलर के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। जैसे कोई काफ़ी दर्द वर्द होता है तो पेन किलर के रूप में इसको यूज किया जाता है। जो जो हमने अंडरलाइन किया है वही वही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसी उसी को हम बता रहे हैं। बाकी आप इसको देख के पढ़ लीजिएगा, बाकी कुछ जो अंडरलाइन है आप उसी से पढ़ लीजिएगा, वही काम हो जाएगा आपका। उसके बाद आता है दूसरा हमारा कैनाबिनॉइड्स। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों नीड्स के लिए। तो दूसरा आता है कैनाबिनॉइड्स, इसको हम हेलोसिनोजेंस कहते हैं। पहला ओपियाइड्स, ओपियाइड्स को नार्कोटिक्स कहते हैं और दूसरा कैनाबिनॉइड्स। कैनाबिनॉइड्स को क्या कहते हैं, हेलोसिनोजन। इसको ऑब्टेन किया जाता है कैनाबिस सटाइवा पौधे से। इसके लीफ, फ्लावर के टॉप्स और लीव्स को और रेजिन को यूज किया जाता है। ये कैनाबिस सटाइवा के जो लीव्स होता है, फ्लावर होता है, उसी को हम यूज करते हैं। इसका एग्जाम्पल है हरीश चरस गा-, हरीश चरस मंजूरीना गांजा भांग। तो पहले का जैसे आपको ट्रिक दे देता हूँ, ओपियम, मॉर्फिन, हीरोइन और कोडिन। ये जो है ओपियम, मॉर्फिन, हीरोइन, कोडिन, इसको आप याद कर सकते हैं ओ मेरी हीरोइन कहाँ चली। और उसके बाद इसका हेलुसिनोजन कैनाबिनॉइड्स को याद कर सकते हैं आप, हरीश, हरीश, हरीशचंद्र मौर्य गांजा भांग वाले, आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। उसके बाद आता है ये हमारे ब्रेन को इफेक्ट करता है और कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को अफेक्ट करता है। और इंसलेशन ऑफ ओरल, ये टेक किया जाता है ओरल के द्वारा, मुंह के थ्रू और इंजेक्शन के भी थ्रू लिया जाता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है एलएसडी। एलएसडी जो आता है कैनाबिनॉइड्स के अंदर आता है, ये हेलुसिनोजेंस काज करता है। जब एलएसडी है तो ये इसके किसके अंतर्गत आ रहा है, ये आ रहा है कैनाबिनॉइड। कैनाबिनॉइड जो होता है हेलुसिनोजेंस है, तो एलएसडी भी एक हेलुसिनोजेंस होगा। इसका फुल फॉर्म काफ़ी पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म हम लोग लिख लेंगे। इसका फुल फॉर्म होगा यहाँ पे lysergic acid diethyl amide, इसका फुल फॉर्म होता है lysergic acid, lysergic acid, lysergic acid diethyl amide इसका एग्जाम्पल होता है दोस्तों। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं।
उसके बाद आता है हमारा ये भी एक, ये भी क्लिप्सस परप्यूरिया नाम के पौधे से ऑब्टेन किया जाता है। ये फंगस होता है, क्लिप्सस परप्यूरिया नाम के पौधे से ऑब्टेन किया जाता है। इसका फुल फॉर्म है लाइसर्जिक एसिड डाई एथाइल एमाइड, इसको इससे ऑब्टेन किया जाता है। उसके बाद आता है हमारा स्टिमुलेंट। स्टिमुलेंट जो होता है कोका एल्कोलाइड, कोका एल्कोलाइड को ही स्टिमुलेंट कहते हैं और इसको ऑब्टेन किया जाता है इरिथ्रोजाइलम कोका से। इरिथ्रोजाइलम कोका से इसको ऑब्टेन किया जाता है। कोकिन are इसको को, कोकिन, कोक या क्रैक के नाम से भी जाता जाता है। इसमें टी और कॉफ़ी भी पाए जाते हैं। और coca alkaloid और cocaine obtain from Erythroxylum coca, ये अमेरिका के साउथ, साउथ अमेरिका में पाया जाता है, ब्राज़ील के शहरों में ज़्यादा करके। It has potent stimulating action on CNS and producing a sense of euphoria, euphoria and increase energy. ये जो होता है हमारे हमको क्षण भर के लिए एनर्जी का अनुभव कराता है। जैसे टी, टी या कॉफ़ी को आप पीते हैं तो थोड़ा रिलीफ महसूस करते हैं, उसी के बारे में यहाँ कहा जा रहा है। इसको स्नोटिंग के द्वारा, नोज के द्वारा, स्मोकिंग के द्वारा, इंजेक्शन के द्वारा हम लेते हैं। इंजेक्शन लेंगे तो वेन के थ्रू, कोई भी इंजेक्शन अगर आपको लगता है तो वो वेन में ही लगता है, आर्टरी में नहीं लगता है, इसको भी ध्यान दीजिएगा। एक्सेसिव डोज लेने पे यह हेलोसिनोजेंस कार कर रहेगा। जैसे आप चाय को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पी लेते हैं तो ये आपको हेलोसिनोजेंस कार कर देगा, लेकिन अगर इसको आप एक लिमिट में पीते हैं तो आप या लिमिट में इसको लेते हैं तो ये आपको काफ़ी रिलीफ महसूस कराएगा, आपको काफ़ी अच्छा फील होगा। एक एट्रोपा बेलेडोना है, इसको धतूरों का धतूरा and Atropa belladonna also called as hallucinogens के रूप में ये भी यूज होता है। और चौथा आता है यहाँ पे हमारा सेडेटिव ट्रांसक्विलाइजर। सेडेटिव ट्रांसक्विलाइजर के हमारे दो एग्जाम्पल है, बेंजोडायजेपिन्स एंड बार्बिट्यूरेट्स। तो इसको artificial made by using some chemicals के द्वारा इसको ऑब्टेन किया गया है, made by some using some chemicals. इस receptor found on C N S, इस सी एन एस में भी इसका रिसेप्टर फाउंड होता है। Produce changes in GABA and receptors. Sedative are use as a sleep, ये इसको जो होता है ये बार्बिट्यूरेट्स एंड बेंजोडायजेपिन्स, ये जो होता है सेडेटिव ट्रांसक्विलाइजर, इसको स्लीप, स्लीप जिसको किसी को नींद नहीं आ रही तो उसके, उसको दिया जाता है। Sedative are use as a sleep inducing property और एंजाइटी को भी ये रिड्यूस करता है। और ये मेडिसिन के रूप में भी यूज किया जाता है। मेंटल, मेंटल जैसे मेंटल इलनेस है किसी को तो उसके रूप में भी ये यूज किया जाता है। जैसे कोई डिप्रेशन में है तो उसके लिए भी ये यूज किया जाता है। तो ये ड्रग्स का आपका पूरा कंप्लीट हो गया जितना एन सी ई आर टी में है, इससे ज़्यादा एन सी ई आर टी में दिया नहीं, बल्कि पूरा एन सी ई आर टी यहीं पे। तो thank you दोस्तों।